जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आपको बता दें कि हम आज देखेंगे हिंदी साहित्य के लगभग दोस्तों 70 प्लस क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। आप देखते हैं इसमें से कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। उसके पहले हम बता दें दोस्तों एक हमने वीडियो अभी डाली है जो कि दोस्तों यूपी एएसआई और यूपी टेट वालों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश स्पेशल का हमने उसमें निचोड़ है पूरा, ठीक है। उसमें करंट अफेयर के भी क्वेश्चन करवाए हैं, तो देख लीजिएगा, आधे घंटे की वीडियो है, उसमें आप कम से कम पाँच छः सौ से पाँच छः सौ क्वेश्चन करवाए हैं ना, पाँच सौ छः सौ क्वेश्चन हमने उसमें करवा दिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों हिंदी साहित्य के इतिहास की वीडियो। और आपको बता दें कि अगर आप पहली बार चैनल पे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और आप जाइए प्ले स्टोर, वहां हमने यूपी एएसआई के नाम से प्ले लिस्ट बनाई, वहां जाकर के आप अपना रिवीजन भी कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन दोस्तों कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ की रचना किस नाम से की है दोस्तों? तो किस नाम से की है? तो आपको पता होना चाहिए किस नाम से की उन्होंने, हिंदी साहित्य का इतिहास के नाम से। किसके नाम से? हिंदी साहित्य का इतिहास के नाम से। चलिए अगला है, राहुल सांकृत्यायन ने आदिकाल को क्या नाम दिया? दोस्तों आपको पता होगा कि राहुल सांकृत्यायन ने आदिकाल को सिद्ध सामंत काल कहा है। क्या कहा है? सिद्ध सामंत काल कहा है दोस्तों, ठीक है। और सबसे पहले सिद्धों के बारे में इन्होंने ही वर्णन किया था, ठीक है। चलिए अगला है, आदिकाल की प्रधान प्रवृत्ति क्या थी दोस्तों? तो आदिकाल की प्रधान प्रवृत्ति क्या थी दोस्तों? आपको पता है वीर गाथा थी ना, वीरों के गाथाएं लिखते थे, इसीलिए इसको वीर गाथा काल भी कहा जाता है दोस्तों। किसको? आदिकाल को, ठीक है। चलिए अगला है कि ज्ञान मार्गी काव्य किस काल की प्रवृत्ति है दोस्तों? तो किस काल की प्रवृत्ति है ज्ञान मार्गी मार्ग? दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि दोस्तों भक्ति काल की है। भक्त काल में दोस्तों दो भागों में बांटा गया था, सगुण और निर्गुण दोस्तों, ठीक है। तो उसी में से दोस्तों एक ये है, ठीक है। तो भक्ति काल की है दोस्तों, ठीक है, याद रखेंगे बिल्कुल अच्छे से। चलिए अगला है कि भक्त काल को कालक्रम की दृष्टि से आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या नाम दिया था? तो क्या नाम दिया दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने? तो पूर्व मध्यकाल। क्या? पूर्व मध्यकाल, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है कि जॉर्ज ग्रियर्सन ने किस काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो किसको कहा है? भक्ति काल का। अब क्वेश्चन ऐसे भी बनेगा कि भक्ति काल को किसने दोस्तों हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा है? तो जॉर्ज ग्रियर्सन ने कहा है। या फिर यह बन सकता है कि दोस्तों किस काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है, तो किसको कहा जाता है? भक्ति काल को। किसी भी तरीके से क्वेश्चन बने, बस आपको करके आना है, ठीक है। चलिए अगला है कि निराला ने किस पत्र का संपादन किया है दोस्तों, किसका किया है ये आपको बताना है। तो बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा मतवाला का, ठीक है। हंस का आपको जवाब प्रेमचंद ने किया है। अभ्युदय दोस्तों पूछा गया है मदन मोहन मालवीय ने, ठीक है। चलिए अगला है रामचंद्रिका की रचना किसने की? तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए रामचंद्रिका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको दोस्तों पता होना चाहिए केशव दास ने दोस्तों, ठीक है। और इसे छंदों का अजायब घर भी कहा जाता है क्योंकि बहुत सारे छंदों का प्रयोग किया, और केशव दास को कठिन काव्य का प्रेत भी कहते हैं दोस्तों, और वहीं अज्ञेय जी को कठिन गद्य का प्रेत कहा जाता है, ये भी याद रखेंगे। चलिए अगला है कीर्ति पताका के रचनाकार कौन है दोस्तों? तो याद रखेंगे कौन है, विद्यापति जी है दोस्तों, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, मैथिल कोकिल के नाम से भी जानते हैं, याद रखेंगे मैथिल कोकिल के नाम से भी जानते हैं। और इसके अलावा इन्हें अभिनव जयदेव भी कहा जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है कीर्ति पताका दोस्तों, कीर्ति पताका, कीर्तिलता, ठीक है, इनकी भी रचनाएं हैं दोनों, ठीक। और ये बता दें ये प्रथम गीतकार भी हैं हिंदी के, ठीक है। चलिए, और दोस्तों सूरदास को वात्सल्य रस सम्राट कहा जाता है, ठीक है, ये भी याद रखें। चलिए अगला है मृगावती किसकी रचना है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट UPSI में कई बार पूछी जा चुकी है, कुतुबन की है, ठीक है, किसकी है, कुतुबन की दोस्तों, मृगावती दोस्तों, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए पद्मावत की भाषा क्या है आपको पता होना चाहिए, मलिक मोहम्मद जायसी ने दोस्तों अवधी भाषा का बहुत अच्छे से विकास किया था। तो पद्मावत किसकी है दोस्तों, मलिक मोहम्मद जायसी जी की है, और किस भाषा में है, तो अवधी भाषा में, ये आप अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना जायसी जी की नहीं है दोस्तों? मधु पद्मावत आपको पता है, है भैया बिल्कुल है दोस्तों। आखिरी कलाम बिल्कुल है, अखरावट दोस्तों बिल्कुल, मधुमालती दोस्तों मंझन की है, ये आपको पता है, ये आपका डी ऑप्शन बिल्कुल और बिल्कुल क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला, निम्नलिखित में से कौन रीत सिद्ध कवि है दोस्तों? तो रीत सिद्ध, रीत बद्ध और रीत मुक्त दोस्तों तीन भागों में रीत काल को बांटा गया था दोस्तों। कौन हो जाएंगे? तो बिल्कुल सही हो जाएगा आपका बिहारी, और इन्होंने एकमात्र रचना लिखी थी बिहारी सतसई, उससे बहुत ज्यादा ये प्रसिद्ध हो गए थे, ठीक है। चलिए अगला है कि पद्मावत में किस मुस्लिम शासक की कथा का वर्णन किया गया दोस्तों? तो पद्मावत आपको पता है किसने लिखा है, वो भी आपको पता है, मलिक मोहम्मद जायसी जी ने लिखा है। और किसका वर्णन किया है, किस शासक का? तो अलाउद्दीन खिलजी। आपने पद्मावत मूवी देखी भी होगी, ठीक है। चलिए अगला है जायसी के पद्मावत की रचना किसके शासनकाल में हुई है? तो दोस्तों बहुत बार बता चुके हैं किसके, तो शेर शाह सूरी के शासनकाल में दोस्तों उसी समय इसकी रचना की गई थी मलिक मोहम्मद जायसी जी द्वारा, ठीक है। संदेश रासक किसकी करते हैं दोस्तों? एक चीज बता दें कि किसी मुस्लिम द्वारा लिखा गया पहला ये रचना है दोस्तों, कौन सा संदेश रासक किसकी है? अब्दुल रहमान की। ये पहले मुस्लिम कवि हैं जिन्होंने दोस्तों रचना लिखी है, ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए अगला है कि कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? तो दोस्तों आपको पता है रामचरितमानस बिल्कुल है भैया, ठीक है, किसमें लिखी गई? अवधी भाषा में। कवितावली बिल्कुल है, दोहा गीतावली दोनों दोस्तों किसमें? ब्रज भाषा में लिखी गई, मगर प्रेम वर्तिका नहीं है दोस्तों, ठीक है, तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा, यही हमारा नहीं होगा। चलिए अगला, निम्नलिखित में से कौन सी रचना भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की नहीं है? तो देखिए अंधेर नगरी है बिल्कुल है भैया, भारत दुर्दशा बिल्कुल है, भारत जननी बिल्कुल है, अंधा युग नहीं है, अंधा युग नहीं है दोस्तों धर्मवीर भारत सॉरी भारतेंदु हरिश्चंद्र की, ठीक है, तो याद रखेंगे, ठीक है। चलिए किसका है तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगला है कामायनी किसकी काव्य कृति दोस्तों? तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट और बहुत बार पूछा गया किसकी है, तो जयशंकर प्रसाद जी की है कामायनी। किसकी है? जयशंकर प्रसाद जी की। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी लंबी कविता निराला की कृति नहीं है?
राम शक्ति की पूजा, सरोज स्मृति, तुलसीदास या अंधेरे में दोस्तों, तो बिल्कुल सही हो जाना चाहिए अंधेरे में, ये आपकी नहीं है दोस्तों, निराला जी की नहीं। आपको पता है सरोज स्मृति दोस्तों उनकी लड़की की मृत्यु हो जाती है तो उसी के उसमें दोस्तों ये सबसे अच्छा शोक गीत माना जाता है, ठीक। तो ये, ये चीज आप याद रखेंगे, तो ये सभी हैं, अंधेरे में ये नहीं है, ठीक है। चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद जी की नहीं है दोस्तों, तो आपको पता होना चाहिए कौन सी नहीं है दोस्तों, तो बिल्कुल सही दोस्तों जूही कली नहीं है, किसकी है, ये निराला जी की है। और ये दोस्तों इसमें सबसे पहले मुक्तक छंद का प्रयोग किया है निराला जी ने, ठीक है। क्वेश्चन आएगा कि मुक्तक छंद का प्रयोग सबसे पहले किसने किया, तो निराला जी ने किया, किसमें, जूही की कली नामक कविता में दोस्तों। और ये देखिए कामायनी, प्रेम पथिक, आंसू सब इन्हीं के हैं और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं बहुत तेजी से, ठीक है। चलिए अगला है निम्नलिखित में से मैथिली शरण गुप्त दोस्तों जिसे राष्ट्रीय कवि कहते हैं कि काव्य कृति कौन सी नहीं है दोस्तों, कौन सी नहीं है ये आपको बताना। देखिए जयद्रथवध भैया बिल्कुल है, भारत भारती बिल्कुल है, यशोधरा है बिल्कुल है, मगर रश्मि रथी नहीं दोस्तों, रश्मि रथी जयशंकर प्रसाद जी की है, ये रश्मि रथी नहीं है, ठीक है। तो याद रखेंगे आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला दोस्तों तेईस नंबर क्वेश्चन है, झांसी की रानी नामक लंबी कविता किसने लिखी दोस्तों? झांसी की रानी नामक लंबी कथा, लंबी कविता के लेखक कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान। देखिए ठीक है, सुभद्रा कुमारी चौहान जी, ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों। महादेवी वर्मा दोस्तों क्या बोलते हैं? आधुनिक युग की मीरा। माखनलाल चतुर्वेदी को एक भारतीय आत्मा बोलते हैं, ठीक है। और दिनकर की कौन सी रचना है दोस्तों? उर्वशी, जिसके लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन छायावादी कवि नहीं है दोस्तों? तो छायावादी कवि कौन नहीं है? तो आपको पता होना चाहिए गजानन माधव मुक्तिबोध जी, ये नहीं है दोस्तों, ठीक है। और ये तो सब चार स्तंभ है दोस्तों, है ना, निराला, पंत प्रसाद वर्मा, ठीक है, ये थे स्तंभ। चलिए अगला है केदारनाथ अग्रवाल किस प्रकार के कवि हैं दोस्तों? केदारनाथ अग्रवाल किस प्रकार के कवि हैं दोस्तों? तो किसके हैं? प्रगतिवाद के, ठीक है। चलिए अगला है लाल पान की बेगम दोस्तों किसकी है? तो फणीश्वरनाथ रेणु जी की है। और इनकी एक रचना याद रखेंगे जिसे हम कहते हैं मैला आंचल, जो कि क्या है? प्रथम आंचलिक उपन्यास है। क्या है? प्रथम आंचलिक उपन्यास। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि आंचलिक उपन्यासकार के जनक कौन है, तो दोस्तों कौन हो जाएंगे? फणीश्वरनाथ रेणु दोस्तों, इनका आप नाम तुरंत बताइएगा। चलिए अगला है पंच परमेश्वर कहानी किसकी रचना है? तो पंच परमेश्वर किसकी है? आपको भी पता होगा किसकी है, मुंशी प्रेमचंद्र जी की। चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी औपन्यासिक कृति धर्मवीर भारती की है? तो कौन सी है? तो आपको पता होना चाहिए गुनाहों के देवता दोस्तों, सूरज का सातवां घोड़ा, ये सभी के सभी किसकी हैं? धर्मवीर भारती के हैं। मैला आंचल हमने अभी बताया किसकी है, तो अभी पता, अभी हमने बताया फणीश्वरनाथ रेणु की है। राग दरबारी दोस्तों श्रीलाल शुक्ल जी की है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा? डी ऑप्शन, गुनाहों के देवता। चलिए अगला है निम्नलिखित में से कौन सी औपन्यासिक कृति द यशपाल जी की नहीं है दोस्तों? तो किस कौन सी नहीं है? देखिए झूठा सच बिल्कुल है, दाता कॉमरेड बिल्कुल है, दिव्या दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों तीनों या, सभी के सभी हैं। चौथा दोस्तों तमस, ये नहीं है दोस्तों, ये किसकी है? तो भीष्म साहनी की है। किसकी है? भीष्म साहनी की, तो याद रखेंगे तमस और चीफ की दावत दोस्तों किसकी है? भीष्म साहनी जी की। अगला है कौन सा उपन्यास जैनेन्द्र की नहीं है दोस्तों?
कौन सा नहीं है? तो परख सुनीता कल्याणी दोस्तों बिल्कुल है, चित्ररेखा नहीं है दोस्तों, चित्ररेखा चित्रलेखा ये दोस्तों जैनेन्द्र की नहीं है, तो बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रचना दिनकर की नहीं है दोस्तों? तो हल्दी घाटी नहीं है दोस्तों। देखिए हुंकार है, कुरुक्षेत्र है और रश्मि रथी हल्दी घाटी नहीं है दोस्तों, हल्दी घाटी इनकी नहीं है। चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी कहानी जयशंकर प्रसाद जी की नहीं है? तो दोस्तों कंकाल, चंद्रगुप्त और तितली दोस्तों हैं, मगर कफन किसकी है? तो मुंशी प्रेमचंद जी की है। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला है बाण भट्ट की आत्मकथा, मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों किसकी है? बाण भट्ट की आत्मकथा किसकी है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की है। किसकी है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की। चलिए अगला है निम्नलिखित में से कौन सी रचना प्रेमचंद की नहीं है मेरे दोस्तों? तो कौन सी रचना जो है वो प्रेमचंद जी की नहीं है दोस्तों? हत्यारे नहीं है। ठीक है, चलिए अगला है निम्नलिखित में से कौन सी औपन्यासिक कृति प्रेमचंद की नहीं है? तो कौन सी नहीं है दोस्तों ये आपको बताना है दोस्तों, तो अंतिम अरण्य ये नहीं है। चलिए अगला है निम्नलिखित में से कौन सी औपन्यासिक कृति जैनेन्द्र की है? तो जैनेन्द्र की दोस्तों कौन सी है ये आपको बताना है दोस्तों। तो आपको पता है त्याग पत्र किसकी है? जैनेन्द्र की है। ठीक है, क्या है? त्याग पत्र किसकी है? जैनेन्द्र के दोस्तों। खंजन नयन देखिए आप बता दें आपको कि दोस्तों अमृत लाल नागर जी की है दोस्तों, और ये दोस्तों सूरदास के ऊपर जीवनी लिखी गई है। ठीक है, चलिए अगला है कि कौन सी रचना मोहन राकेश की नाट्य कृति नहीं है? तो याद रखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सी नहीं है? पहला राजा दोस्तों ये नहीं है। ठीक है, चलिए बाकी दोस्तों आधे अधूरे बिल्कुल है, आषाढ़ का एक दिन बिल्कुल है, लहरों के राजहंस दोस्तों बिल्कुल है, तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए अगला निम्नलिखित में से कौन प्रगतिवादी कवि नहीं है? तो प्रगतिवादी कवि कौन नहीं है दोस्तों? तो कौन नहीं है? दिनकर जी प्रगतिवादी कवि नहीं है। चिंतामणि किसकी रचना है दोस्तों? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, किसकी है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की है चिंतामणि दोस्तों। ठीक है, याद रखेंगे शुक्ल जी कभी चिंता नहीं करते, चिंतामणि किसकी है? शुक्ल जी की। चलिए दोस्तों अगला है चीड़ों की चांदनी किसका यात्रा वृत्तांत है दोस्तों? चीड़ों की चांदनी किसका है? तो निर्मल वर्मा जी का है। चलिए अगला है लोकायतन किसकी रचना है? तो लोकायतन दोस्तों मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है किसकी? सुमित्रा नंदन पंत जी की। अगला है देवसेना किसकी नाटकृति की स्त्री पात्र है दोस्तों? तो किस नाटक की स्त्री पात्र है कौन? देवसेना दोस्तों। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा छोटा कर लें। ठीक है, तो किसकी है दोस्तों? तो इसका बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा हमारा स्कंदगुप्त का। ठीक है, चलिए अगला है हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती किसकी पंक्तियां हैं? किस कवि की प्रसिद्ध पंक्तियां हैं दोस्तों? तो 43 का हमारा बिल्कुल ऑप्शन हो जाएगा जयशंकर प्रसाद जी की। अगला है मैं नीर भरी दुख की बदरी दोस्तों ये किसकी रचना है? किसकी रचना की पार्ट है दोस्तों? तो ये भी याद रखेंगे किसकी है, तो महादेवी वर्मा, जिन्हें हम आधुनिक युग की मीरा कहते हैं। अगला है विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित आवारा मसीहा किसकी जीवनी है दोस्तों? मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट किसकी है? तो बंगाली राइटर शरद चंद्र चट्टोपाध्याय जी की। अगला है तुलसीदास की रचना नहीं है, तो कौन सी नहीं है दोस्तों? तो देखिए रामचंद्रिका बिल्कुल, रामचरितमानस बिल्कुल है अवधि भाषा में, कविता वाली विनय पत्रिका ये दोस्तों ब्रज भाषा में, साहित्य लहरी दोस्तों ये सूरदास की ना कि तुलसीदास की। अगला है निम्नलिखित में से जायसी की रचना कौन सी नहीं दोस्तों? देखिए चित्रावली और मृगावती पद्माकर है दोस्तों, दोहावली ये आपके किसकी है? तुलसीदास की है। चलिए विद्यापति की रचना कौन सी नहीं है दोस्तों? तो कीर्तिलता, कीर्ति पताका और पदावली ये तीनों दोस्तों, मगर वर्ण रत्नाकर ये नहीं है दोस्तों, हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला है परमाल रासो के रचनाकार कौन है दोस्तों? तो परमाल रासो के रचनाकार कौन है? जगनिक है। कौन है? जगनिक है दोस्तों। चलिए अगला है कुतुबन की रचना किसकी है दोस्तों? कुतुबन देखिए हमने बताया था कि वन में कौन रहते हैं? तो मृग रहते, तो मृगावती की है। किसकी है? मृगावती की है ना। मृगावती किसकी? कुतुबन की। अगला सुनीता तथा त्यागपत्र किसकी है? तो दोस्तों किसकी है? जैनेन्द्र कुमार जी की है सुनीता तथा त्यागपत्र। वहीं कमलेश्वर की बात करते हैं तो कितने पाकिस्तान, भीष्म साहनी दोस्तों तमस और चीफ की दावत दोस्तों, मुंशी प्रेमचंद की दोस्तों कफन गबन है ना, ये सब चीजें। चलिए अगला खंजन नयन किसका उपन्यास दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए अमृतलाल नागर की है। और ये दोस्तों जीवनी है किसके ऊपर? सूरदास जी के जीव ऊपर इन्होंने जीवनी लिखी है, ठीक है। तो याद याद रखेंगे सूरदास के ऊपर जीवनी कौन सी? खंजन नयन। और दोस्तों इन्होंने तुलसीदास के ऊपर लिखी है मानस का हंस दोस्तों जीवनी, तो वो भी याद रखेंगे मानस का हंस किसके ऊपर? तो तुलसीदास के ऊपर। अगला है युगवाणी किसकी प्रसिद्ध कवि का संग्रह है दोस्तों? किस प्रसिद्ध कवि का संग्रह दोस्तों? युगवाणी है। तो दोस्तों बिल्कुल अच्छा उदाहरण हो जाएगा आपका सुमित्रानंदन पंत का। अगला है ब्रह्म राक्षस दोस्तों किसकी लंबी कविता है? तो ब्रह्म राक्षस किसकी है दोस्तों? तो ए नंबर यानी मुक्ति बोध की। कुकुरमुत्ता दोस्तों किसकी कविता है? तो किसकी है कुकुरमुत्ता दोस्तों? तो किसकी है? निराला जी की। किसकी है? निराला जी की। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों कोणार्क और पहला राजा दोस्तों किसकी कविता है, किसकी प्रसिद्ध कृति है दोस्तों? तो अमृतलाल नागर के हमने बताया दोस्तों है ना, मानस का हंस और दोस्तों खंजन नयन, ठीक है, ये अमृतलाल नागर की है। और राकेश मोहन के दोस्तों अंडे के छिलके हो गए है ना दोस्तों, तो किसकी है? तो जगदीश चंद्र माथुर की। किसकी है? हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा, जगदीश चंद्र माथुर की है पहला राजा कोणार्क दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला है उत्तर मध्यकाल को कहा जाता है दोस्तों, उत्तर मध्यकाल को क्या कहा जाता है? तो क्या कहते हैं दोस्तों? रीतिकाल, ठीक है, उत्तर मध्यकाल को कहते हैं रीतिकाल। चलिए अगला है निम्नलिखित में से कौन आदिकाल की रचना नहीं है दोस्तों? कौन सी आदिकाल की रचना नहीं है? तो ये आपको बताना दोस्तों, तो अट्ठावन का कौन सा सही होगा ये आपको बताना है। देखिए परमाल रासो है, हमीर रासो है और कीर्ति लता है दोस्तों, तो कौन सा नहीं है दोस्तों? तो रासो पद्मावत नहीं है, ठीक है। चलिए अगला है किस वर्ष में छायावाद काव्य प्रवृत्ति का प्रारंभ माना है? तो दोस्तों तो किस वर्ष माना जाता है दोस्तों? आपको पता होना चाहिए उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ छत्तीस तक, ठीक है। तो बिल्कुल अच्छे से याद रखिएगा छायावाद के जनक कौन है? जयशंकर प्रसाद जी। चलिए अगला है निम्नलिखित में से रीतबद्ध कवि नहीं है, तो रीतबद्ध कवि कौन नहीं है? तो बिहारी दास जी रीतबद्ध कवि नहीं है दोस्तों, याद रखेंगे। केशवदास को कठिन काव्य का प्रेत कहते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा जयशंकर प्रसाद जी की रचना नहीं है? तो दोस्तों कंकाल है, तितली है, चंद्रगुप्त है, मगर चंद्रकांता नहीं है। कौन से नहीं है? चंद्रकांता नहीं है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा रचित कहानी नहीं है? तो दोस्तों कौन सी इनकी कहानी नहीं है इसके बारे में आपको बताना है। तो दोस्तों कौन सी नहीं, देखिए पंचलाइट है, लाल पान की बेगम है, रसप्रिया है दोस्तों, ये याद रखेंगे। मगर इनकी पंच परमेश्वर दोस्तों ये किसकी है? प्रेमचंद्र जी की है। और इनकी एक रचना हमने बताया मैला आंचल, उसे आप याद रखेंगे। पलटू बाबू रोड भी इन्हीं की है, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन यशपाल द्वारा रचित उपन्यास नहीं है? तो राग दरबारी दोस्तों नहीं है, ये किसकी है दोस्तों? श्रीलाल शुक्ल जी की है। देखिए दिव्या, झूठा सच और दादा कॉमरेड, ये तीनों है, मगर राग दरबारी श्रीलाल शुक्ल की है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन दिनकर की रचना नहीं है दोस्तों? दिनकर की कौन से? उर्वशी बिल्कुल है, इसी के लिए इन्हें देखिए, इसी के लिए इन्हें मिला है कौन सा साहित्य सॉरी ज्ञानपीठ पुरस्कार। रश्मि रथी बिल्कुल है, कुरुक्षेत्र भी है, मृग नयनी दोस्तों नहीं, मृग नयनी नहीं है, ठीक है, वृंदालाल वर्मा जी की है। चलिए अगला है, मेरी जीवन यात्रा दोस्तों किसकी रचनाकार की आत्मकथा है? किस रचनाकार की आत्मकथा मेरी जीवन यात्रा है? तो किसकी है दोस्तों? तो आपका बी नंबर राहुल सांकृत्यायन की है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है दोस्तों कि माखनलाल, देखिए माखन लिख लेना, माखन लाल लिख लेना, ये गलत लिख गया है। चतुर्वेदी की किस रचना को सर्वप्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो किसके लिए दोस्तों? तो याद रखेंगे हिम तरंगिणी दोस्तों, किसके लिए? हिम तरंगिणी के लिए इन्हें मिला है, तो ये चीज याद कर लेंगे। चलिए अगला है, मन्नू भंडारी की वह रचना जिसे 2008 में व्यास सम्मान दिया गया, वो रचना कौन सी है दोस्तों? मन्नू भंडारी जी की दोस्तों, तो एक कहानी यह भी, ठीक है। चलिए आत्मजयी दोस्तों, आवा, ठीक, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, श्रीलाल शुक्ल, है ना, तो ये चीजें याद रखें। चलिए अगला है, सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति को मिला दोस्तों? तो हिंदी के लिए दोस्तों, यहाँ क्वेश्चन में होना चाहिए हिंदी के लिए सबसे पहले किस कृति को मिला है दोस्तों, इसका बिल्कुल सही ऑप्शन क्या होगा इसको आपको बताना, तो चिदम्बरा के लिए दोस्तों, ठीक है, चिदम्बरा के लिए। बाकी कितने नाम में कितनी बार दोस्तों इसके लिए अज्ञेय जी को मिला, उर्वशी दोस्तों, दिनकर, दिनकर को उर्वशी, सॉरी दिनकर जी को उर्वशी के लिए, और यामा के लिए दोस्तों किसको? महादेवी वर्मा जी को। याद रखेंगे चारों चारों, ठीक है। चलिए अगला है, हिंदी में सर्वप्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला है दोस्तों? तो किसको मिला है हिंदी में प्रथम सरस्वती सम्मान, ठीक है, साहित्य अकादमी पुरस्कार दोस्तों, तो माखनलाल चतुर्वेदी जी को मिला है, ठीक है। चलिए अगला है, यामा को ज्ञानपीठ पुरस्कार वर्ष 1982 में मिला है, यह किसकी कृति दोस्तों? तो महादेवी वर्मा की है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए, महादेवी वर्मा जी को मिला है, ठीक है, किसके लिए? यामा के लिए दोस्तों, और इन्हें आधुनिक युग की मीरा कहते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किस रचना को साहित्य अकादमी पुरस्कार नहीं मिला है? तो दोस्तों याद रखेंगे किसको नहीं मिला है, तो दोस्तों इकहत्तर का बिल्कुल सही हो जाएगा किसको? घृणा भाई को दोस्तों। कला और बूढ़ा चांद के लिए दोस्तों मिल चुका है, ठीक है, भूले दूसरे चित्र के लिए और आंगन के पार द्वार के लिए अज्ञेय जी को मिल चुका है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों और अंतिम क्वेश्चन आज का कि निम्नलिखित पुरस्कार कृति और उनके रचनाओं से संबंधित दोस्तों हैं, तो दोस्तों आपको बताना इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं, ये क्वेश्चन आपके लिए हम छोड़ के जाएंगे, ठीक है। बताना क्या नीला चांद के लिए व्यास सम्मान शिव प्रसाद सिंह को मिला है, क्या आत्मजयी के लिए व्यास सम्मान धर्मवीर भारती को मिला है, क्या कलम का सिपाही के लिए दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार अमृत राय को मिला है, ठीक है, और क्या दोस्तों उर्वशी के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है दिनकर जी को। तो ये चीज आपके लिए क्वेश्चन। और एक चीज हम आपको बताना चाहते हैं वो आप कर लीजिएगा एक काम, ठीक है। ये दोस्तों एक महा रिवीजन हमने बनाया था वीडियो, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, एक ही वीडियो हमने पूरी हिंदी समाप्त कर दी है केवल और केवल एक घंटे में, ठीक है। तो इसे आप देख लीजिएगा, समझ लीजिए सब कुछ देख लिया, ठीक है। इसे देख लीजिएगा, जाएगा जाइए आप प्ले लिस्ट में मिल जाएगा, चाहे UPSI क्विक रिवीजन वाले प्ले लिस्ट में जाइए या फिर दोस्तों आप एएसआई क्विक रिवीजन वाले प्ले लिस्ट में जाइए, जाकर देख जरूर लीजिएगा। इसका लिंक भी हम नीचे दे देंगे। आई होप दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा और बहुत अच्छे से आपने पढ़ा होगा और यहाँ से क्वेश्चन शायद ही दोस्तों बहुत ज्यादा आपको प्रभावित करेंगे ये क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और जाने से पहले दोस्तों बेल आइकन अवश्य प्रेस करते जाइएगा। थैंक यू, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।